जय हिंद दोस्तों, आज के इस क्लास में हम लोग कवर करने वाले हैं BA BSc BCom third semester में जो आपका co-curricular course के अंदर एग्जाम होता है दोस्तों, नई शिक्षा नीति के अंतर्गत human value and environmental studies, ठीक है, जिसका एग्जाम 2023-24 में हुआ है। दोस्तों ये पेपर है 2023-24 का, इसका हाल ही में एग्जाम हुआ है। तो क्या है, इसमें 100 प्रश्न है दोस्तों, ठीक है। 100 प्रश्न में से कम से कम आपके 20 से 25 प्रश्न ऐसे होते हैं जो हर एग्जाम में रिपीटेड हो रहे हैं, ठीक है। तो ये प्रश्न आपके लिए बहुत ही लाभदायक होगा। अगर आपका नज़दीक में एग्जाम है तो इस प्रश्न पत्र को पूरा देखिएगा, 100 प्रश्न है आपके, ठीक है। चलिए, ये दोस्तों थर्ड सेमेस्टर का है, इस पॉइंट को भी याद रखेंगे, human values and environmental studies. चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। देखिए, इसमें पहला प्रश्न आपका पूछा है दोस्तों, पर्यावरण प्रदूषण शब्द को पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 की किस धारा के, किस धारा के परिभाषित किया गया है, यानी किस धारा में प्रभाषित, परिभाषित किया गया है दोस्तों। तो यह परिभाषित किया गया भैया आपका टू सी में है, ठीक है, टू सी में है, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है, ठीक है। देखिए ये जो प्रश्न है पहला वाला, ये हंड्रेड हंड्रेड परसेंट दोस्तों लगभग लगभग हर एग्जाम में पूछ रहा है, ठीक है। तो ध्यान से देख लीजिएगा ऐसे प्रश्न को। प्रश्न नंबर दो आपका इसमें पूछा है दोस्तों, एक परितंत्र में आपस में जुड़े सभी संबंध मिलान खाद डैश बनाते हैं, तो खाद जाल बनाते हैं दोस्तों, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं आपका, प्रश्न नंबर तीन क्या है, मनुष्य के लिए क्या आवश्यक है लेकिन पूर्ण नहीं है। तो मनुष्य के लिए दोस्तों क्या आवश्यक है लेकिन पूर्ण नहीं है, तो भौतिक सुविधा, ठीक है, जिसे क्या बोलते हैं भैया, फिजिकल फैसिलिटी बोलते हैं, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या है, प्रश्न नंबर चार पूछा है दोस्तों, जीवों को पोषक तत्वों की आवश्यकता डैश होती है, यानी दोस्तों जीवों को पोषक तत्वों की आवश्यकता क्यों होती है, ठीक है, तो ये जीवन के जरूरी कार्यों को पूरा करने के लिए, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते देखिए इसी प्रकार से आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। पांचवा प्रश्न है आपका, कौन सा एक सामान्य गैर नवी नवीकरणीय स्रोत है, ठीक है, कौन सा एक सामान्य गैर नवीकरणीय स्रोत है भैया, इसमें आपका जो कच्चा तेल है, ठीक है, क्रूड ऑयल बोलते हैं इसे, कच्चा तेल क्या है, एक सामान्य गैर नवीकरणीय स्रोत है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपका है, प्रश्न नंबर छः पूछा है आपका, मानव व्यवहार निर्भर करता है, तो मानव व्यवहार भावना, इच्छा, विचार, अपेक्षा और सही समझ पर निर्भर करता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। चलिए प्रश्न नंबर सात क्या पूछा है, खाद्य जाल के भीतर ऊर्जा और पदार्थ के स्थानांतरण के प्रत्येक चरण को क्या कहते हैं। तो दोस्तों इसके प्रत्येक चरण को खाद्य श्रृंखला कहते हैं, ठीक है, फूड चेन बोलते हैं, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका।
चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं क्या है। प्रश्न नंबर आठ है दोस्तों, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कानून की किस श्रेणी के अंतर्गत आता है? तो यह दोस्तों इनमें कोई नहीं है, ठीक है। यह दोस्तों अम्ब्रेला एक्ट के अंतर्गत आता है, इसमें आपका दिया ही नहीं है, ठीक है। दंड विधान, उपचारात्मक विधान, इन तीनों में से नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं, प्रश्न नंबर नौ क्या पूछा है। देखिए ये जो प्रश्न है ना एन आर सी पी, ये लगभग लगभग हर एग्जाम में पूछ रहा है, तो ध्यान रखिएगा इस बात को, ठीक है। एन आर सी पी का पूर्ण रूप क्या है, इसका फुल फॉर्म पूछा है, तो इसका फुल फॉर्म होता है नेशनल रिवर कंजर्वेशन प्लान, ठीक है, national river conservation plan, option number D correct है आपका। चलिए दसवां नंबर प्रश्न देखते हैं आपका क्या पूछा है। किसी जीव या समुदाय के प्राकृतिक स्थान को जाना जाता है, तो प्राकृतिक वास के नाम से जाना जाता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं क्या है। प्रश्न नंबर ग्यारह दोस्तों, भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो आप सभी लोग जानते होंगे दोस्तों, ब्रह्मपुत्र क्या है, भारत की सबसे लंबी नदी है। अगला प्रश्न आपका देखेंगे क्या है। प्रश्न नंबर बारह आपका पूछा है, खतरनाक पदार्थ का अर्थ किसी भी पदार्थ या तैयारी से है, ठीक है, जो आप अपने रासायनिक या भौतिक रासायनिक गुणों या हैंडलिंग के कारण नुकसान पहुंचाने के लिए उत्तरदायी हैं। तो दोस्तों ये मनुष्य और अन्य जीवित प्राणी, पौधे, सूक्ष्म जीव, संपत्ति या पर्यावरण, ठीक है, तो ये दोनों हो जाएंगे आपके। चलिए ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, ऊपर ऊपर के सभी। अगला प्रश्न देखेंगे, तेरह नंबर प्रश्न क्या है, पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का परम स्रोत कौन सा है? तो पारिस्थितिकी तंत्र में दोस्तों ऊर्जा का जो परम स्रोत है वह सूरज है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे, चौदह नंबर प्रश्न क्या है, भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? तो यह लागू किया गया था 1972, ठीक है, उन्नीस सौ बहत्तर में। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर पंद्रह पूछा आपका, नवीकरणीय संपूर्ण प्राकृतिक ऊर्जा संसाधन कौन सा है? तो दोस्तों यह बायोमास है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर सोलह आपका पूछा है, सत्य का मतलब है। तो दोस्तों सत्य का मतलब होता है स्वयं में बोध, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर सत्रह देखेंगे क्या पूछा है, पृथ्वी के संयुक्त भाग जिसमें सभी जीवित जीव सॉरी, ठीक है, पृथ्वी के संयुक्त भाग जिसमें सभी जीवित चीज़ें मौजूद हैं क्या कहलाती हैं? तो जीवमंडल कहलाती हैं, ठीक है, बायोस्फीयर बोलते हैं, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर अट्ठारह आपका पूछा है दोस्तों, वायु गुणवत्ता की निगरानी के लिए राष्ट्रीय वायु गुणवत्ता निगरानी कार्यक्रम एन ए एम पी का गठन किया गया। तो दोस्तों सत्य है, ये बिल्कुल सत्य है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका।
प्रश्न नंबर उन्नीस है, राष्ट्रीय वन नीति 1988 के अनुसार कितने वनावरण का अनुसरण किया जाना है? तो दोस्तों पूरे मैदान के लिए तैंतीस परसेंट और पहाड़ियों के लिए सिक्सटी सेवन परसेंट, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे आपको क्या है। प्रश्न नंबर बीस है आपका, सीधी धूप में उगने वाले पौधे कहलाते हैं। तो सीधी धूप में उगने वाले पौधे दोस्तों हेलियोफाइट्स कहलाते हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर इक्कीस क्या है, पौधे हैं, पौधे क्या हैं भैया, पौधे क्या हैं, पौधे उत्पादक होते हैं, ठीक है, प्रोड्यूसर बोलते हैं इसे, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर बाईस है दोस्तों, पी आई एल, ठीक है, पी आई एल का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका फुल फॉर्म होता है दोस्तों पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, ठीक है, public interest litigation, option number C correct है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर तेईस है दोस्तों, अनैतिक व्यावसायिक व्यवहारों के क्या कारण हैं? अनैतिक व्यावसायिक व्यवहारों के जो कारण है भैया वो जल्दी पैसे का लालच, ठीक है, प्रशासनिक भ्रष्टाचार, सांस्कृतिक और सामाजिक कारण, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, उपरोक्त सभी। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं, चौबीस नंबर प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से एक भारत में प्र, प्रस क्या लिखा है, सॉरी यहाँ ठीक से दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है, आप लोग थोड़ा मैनेज करिएगा, प्रस्थापित या फिर प्रख्यापित लिखा है, प्रस्थापित किया जाने वाला पहला प्रमुख पर्यावरण संरक्षण अधिनियम है। तो दोस्तों यह पर्यावरण अधिनियम है, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। देखिए इस प्रश्न को दोस्तों चौबीस नंबर आप लोग काफ़ी अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है, यहाँ ठीक से मुझे दिखाई नहीं दे रहा है। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं, पच्चीस नंबर क्या है, समाज में अपनी स्थिति के अनुसार अपना कर्तव्य का पालन करना कहलाता है, तो नित्य कर्म कहलाता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे छब्बीस नंबर क्या है, सूचना है, सूचना क्या भैया, तो संसाधित डेटा होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं, सत्ताईस नंबर क्या है, जहां डीडीटी का बड़े पैमाने पर इस्तेमाल किया गया था वहां पक्षियों की आबादी में गिरावट क्यों आई है? तो दोस्तों वहाँ चिड़ियों के जो अंडे होते थे, जब चिड़िए जो होती थी दोस्तों, जो वो अंडा देती थी तो उसमें से बच्चे नहीं निकलते थे, ठीक है, इसीलिए जो डीडीटी का बड़े पैमाने पर उपयोग किया गया था प्रयोग, वहाँ की चिड़ियों में दोस्तों जब वो अंडा देती थी तो उन, उनसे बच्चे नहीं निकलते थे, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे अट्ठाईस नंबर क्या है, रियो डी जेनेरियो ब्राज़ील में आयोजित पृथ्वी शिखर सम्मेलन किसके अंतर्गत चल रहा था? तो दोस्तों यह मानव पर्यावरण पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के अंतर्गत चल रहा था, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका।
प्रश्न नंबर उनतीस क्या है? आचार संहिता और नैतिक संहिता। तो आचार संहिता और नैतिक संहिता दोस्तों औपचारिक बयान है जो बताते हैं कि एक संगठन अपने कर्मचारियों से क्या अपेक्षा करता है, ठीक है। उनतीस का ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर तीस क्या पूछा है? कितने देशों ने सतत विकास लक्ष्यों, ठीक है, जिसे क्या बोलते हैं भैया, जिसे बोलते हैं आपका एस डी जी पर हस्ताक्षर किए? तो दोस्तों एक सौ तिरानवे देशों ने, ठीक है। ये लगभग लगभग हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में पूछेगा, हर एग्जाम में पूछ रहा है, ठीक है। चलिए इकतीस नंबर प्रश्न क्या है? नैतिकता की नीति में कौन सा नहीं है? नैतिकता की नीति में कौन सा नहीं है भैया? तो यह दार्शनिक की शाखा नहीं है, ठीक है, दर्शन शास्त्र की शाखा नहीं है दोस्तों, ठीक है। बाकी मानवीय मूल्यों पर ध्यान और सामाजिक कार्य ये दोनों हैं, ठीक है, दर्शन शास्त्र की शाखा नहीं है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। बत्तीस नंबर प्रश्न क्या है? इनमें से किसमें भारत में सबसे अधिक अनुवांशिक विविधता है? तो दोस्तों सागौन चाय इनमें नहीं है, आम में है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न है आपका, मानव मानव अंतःक्रिया कहलाता है, तो क्या कहलाता है भैया? व्यवहार कहलाता है, ठीक है, behaviour. Option number B correct है आपका। प्रश्न नंबर चौंतीस देखेंगे क्या पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रमुख पर्यावरणीय मुद्दा है? तो दोस्तों संसाधनों का उपयोग क्या है, प्रमुख पर्यावरणीय मुद्दा होता है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर पैंतीस है आपका, एक जीव जो अकार्बनिक, ठीक है, यौगिक से अपना स्वयं की खाद्य आपूर्ति का उत्पादन करने के लिए ऊर्जा का उपयोग करता है कहलाता है, तो वह स्वपोषी कहलाता है दोस्तों, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर थर्टी सिक्स है दोस्तों, किसकी रिपोर्ट ने पर्यावरण कानून के मुख्य फोकस के रूप में सतत विकास की अवधारणा को सामने लाया है? तो दोस्तों नार्डो प्लाटा रिपोर्ट, ठीक है, Nardo Plata report, option number एक करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसको अधिकतम ऊर्जा की आवश्यकता होती है? तो दोस्तों जो प्राथमिक उत्पादक होते हैं उनको अधिकतम ऊर्जा की आवश्यकता होती है, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर थर्टी एट है आपका, संयुक्त राष्ट्र द्वारा सतत विकास लक्ष्य एस डी जी को कब अपनाया गया? यह हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में आएगा, इसी इस पॉइंट को याद रखेंगे, 2015 में आया था ये, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपका क्या है, एस डी जी इंडेक्स 2020 में भारत की रैंक क्या थी? तो भारत की रैंक 117 थी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर 40 क्या है, एक विशेष प्रजाति के सभी सदस्य जो एक क्षेत्र में रहते हैं क्या कहलाते हैं? तो जनसंख्या कहलाते हैं, ठीक है, population, option number C correct है आपका।
प्रश्न नंबर फोर्टी वन क्या है? भारत के निम्नलिखित राष्ट्रीय उद्यानों में से कौन सा यूनेस्को के प्राकृतिक विश्व विरासत स्थलों में सूचीबद्ध है? तो दोस्तों ये केवलादेव, ठीक है, केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर फोर्टी टू क्या है? उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के तहत उपभोक्ता के कितने अधिकार हैं? तो उपभोक्ता के कुल छह अधिकार हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर फोर्टी थ्री है दोस्तों, वह जीव जो अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकता कहलाता है, परपोषी कहलाता है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर फोर्टी फोर क्या है? तनाव प्रबंध क्या सीखने के बारे में है? जीवन के दबाव से कैसे बचें, बिल्कुल। ऐसे कौशल कैसे विकसित करें जो जीवन के दबाव के अधीन होने पर हमारे शरीर के समायोजन को बढ़ाएँ, तो बिल्कुल सही है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, ए और बी दोनों सत्य हैं भैया। चलिए प्रश्न नंबर फोर्टी फाइव क्या है? जीवमंडल में कार्बन कैसे संग्रहित होता है? तो वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर फोर्टी सिक्स है, जो जीव केवल पौधों को खाता है उसे क्या कहते हैं? तो जो जीव केवल पौधों को खाता है दोस्तों उसे शाकाहारी कहते हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। जो मांस और फूल पत्ती, ठीक है, सभी खाते हैं उन्हें सर्वाहारी बोलते हैं, जो केवल मांस खाते हैं उन्हें मांसाहारी बोलते हैं। प्रश्न नंबर फोर्टी सेवन है दोस्तों, कौन सी विशेषता मानव संसाधन में नैतिकता से संबंधित नहीं है? तो यह उत्पाद परीक्षण नैतिकता, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे फोर्टी एट नंबर क्या है? पृथ्वी की सतह और वायुमंडल के बीच जल की पुनरावृत्ति गति को क्या कहा जाता है? तो जल चक्र कहा जाता है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर फोर्टी नाइन है दोस्तों, आत्मज्ञान की ओर भक्ति मार्ग कहा जाता है। तो आत्मज्ञान की ओर भक्ति मार्ग को दोस्तों भक्ति मार्ग कहा जाता है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर फिफ्टी है दोस्तों, किसी जीव में संचित ऊर्जा का केवल दस प्रतिशत ही अगले पोषी स्तर तक पहुंचाया जा सकता है। शेष ऊर्जा में से कौन, सॉरी, शेष ऊर्जा में से कुछ का उपयोग जीव के जीवन के लिए किया जाता है और शेष जो होता है वाष्पीकरण के रूप में खत्म हो जाता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर फिफ्टी वन है दोस्तों, उपयोग के लिए भंडार किए जाने वाले वर्षा जल वे संचय को क्या कहते हैं? वर्षा जल के संचय को क्या कहते हैं भैया? तो इसे वर्षा जल संचयन कहते हैं, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, फिफ्टी टू नंबर प्रश्न है, प्रकृति के स्तर पर मानव का लक्ष्य है। प्रकृति के स्तर पर जो मानव का लक्ष्य है सह अस्तित्व है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर फिफ्टी थ्री है दोस्तों, नैतिक विकास के सिद्धांत किसके द्वारा विकसित किया गया था? तो नैतिक विकास का जो सिद्धांत भैया यह लेरेंस कोलबर्ग और पियाजे के द्वारा विकसित किया गया था, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, पियाजे और लॉरेंस कोलबर्ग, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे आपको क्या है। प्रश्न नंबर 54 है, एक पेड़ पर रहने वाला आर्किड क्या प्रदर्शित करता है? तो यह सहभोजित्व प्रदर्शित करता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 55 है दोस्तों, सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित किया गया था? तो सूचना का अधिकार अधिनियम अक्टूबर सन 2005 को पारित किया गया था, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं आपका क्या है। 56 नंबर प्रश्न है, किसके नेतृत्व में चिपको आंदोलन को मजबूती मिली? तो सुंदरलाल बहुगुणा के नेतृत्व में जो चिपको आंदोलन था उसे मजबूती मिली, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 57 है दोस्तों, सतत विकास लक्ष्य एसडीजी में अधिवक्ता के रूप में 2021 में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों कैलाश सत्यार्थी जी को, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर 58 है दोस्तों, इनमें से कौन सा बाह्य स्थान एक्स सीटू संरक्षण का एक उपयुक्त उदाहरण है? तो दोस्तों पवित्र उपवन, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, 59 नंबर प्रश्न क्या है, जीवमंडल में एक से अधिक प्रकार के जीवों का सबसे सरल समूहन है। तो सबसे सरल समूहन भैया समुदाय है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर 60 है आपका, किसी तालाब के परितंत्र में निचला क्षेत्र जहां उत्पादन श्वसन से कम होता है कहलाता है, तो यह गहरा क्षेत्र कहलाता है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे आपको क्या है, प्रश्न नंबर 61 है, ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन के लिए मुख्य वैश्विक योग, योगदान कारक क्या है? तो दोस्तों यह बिजली उत्पादन और परिवहन है, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे 62 नंबर प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से किसे पर्यावरण के मैग्ना कार्टा के रूप में वर्णित किया गया है? तो स्टॉकहोम घोषणा को दोस्तों पर्यावरण के मैग्ना कार्टा के रूप में वर्णित किया गया है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, 63 नंबर प्रश्न क्या है, नैतिकता है, नैतिकता क्या है भैया? तो नैतिकता जो है नैतिकता प्लस मूल्य दोनों होता है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका, ठीक है। प्रश्न नंबर 64 है दोस्तों, भारत में गंगा एक्शन प्लान जीएपी कब लागू किया गया? तो दोस्तों यह 1985 में लागू किया गया, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे आपको क्या है, प्रश्न नंबर 65 है दोस्तों, शब्द विरोध प्रतिक्रिया क्रोध कलह कोर्ट केस तलाक किससे संबंधित है? तो दोस्तों यह समाज से संबंधित है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न देखेंगे सिक्सटी सिक्सटी सिक्स नंबर प्रश्न क्या है, इनमें से कौन सा अब विलुप्त प्राणी है? तो दोस्तों जो इस समय है वो तस्मानियाई बाघ है, ठीक है, तस्मानियाई बाघ, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर सिक्सटी सेवन क्या है, प्रश्न नंबर सिक्सटी सेवन है दोस्तों, जब छात्र दूसरों से मान्यता प्राप्त करने की इच्छा से प्रेरित होते हैं तो उनके लक्ष्य होते हैं, तो काम के लक्ष्य होते हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर सिक्सटी एट है दोस्तों, एक पक्षी किसी कीड़े का पीछा करता है, मारता है और फिर उसे खाता है, उसके व्यवहार के आधार पर कौन से पारिस्थितिकी शब्द पक्षी का वर्णन करते हैं? तो दोस्तों बिल्कुल यह आसान है, मांसाहारी उपभोक्ता, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर सिक्सटी नाइन है दोस्तों, भारतीय वन अधिनियम की स्थापना कब हुई थी? तो यह हुई थी उन्नीस सौ सत्ताईस में, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर सत्तर है, मुखबिर वह कर्मचारी होता है जो सांग-, संगठनिक गड़बड़ी को उजागर करता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर सेवेंटी वन है दोस्तों, इकहत्तर नंबर, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की स्थापना कब हुई? तो दोस्तों उन्नीस सौ चौहत्तर में, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर सेवेंटी टू आपका पूछा है दोस्तों, वायुमंडलीय मुद्दों में निम्नलिखित को छोड़कर सभी शामिल हैं। तो सभी दोस्तों पानी की मात्रा शामिल है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर सेवेंटी थ्री है दोस्तों, सतत विकास लक्ष्य का पहला लक्ष्य क्या है? सतत विकास लक्ष्य का पहला लक्ष्य होता है दोस्तों गरीबी को खत्म करना, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर सेवेंटी फोर देखेंगे क्या है, कारपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व सी एस आर में कौन सी चार प्र-, प्रकार की जिम्मेदारियां शामिल हैं? तो दोस्तों इसमें आर्थिक, कानूनी, नैतिक और आवश्यकता अनुसार मदद करने वाला, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे सेवेंटी फाइव नंबर प्रश्न क्या है, ओजोन क्षरण का मुख्य कारण क्या है? ओजोन क्षरण का मुख्य कारण होता है दोस्तों सी एफ सी का निकलना, ठीक है, रिलीजिंग ऑफ सी एफ सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर सेवेंटी सिक्स है दोस्तों, महात्मा गांधी भगवत गीता को क्या कहते थे? तो महात्मा गांधी दोस्तों भगवत गीता को सार्वभौमिक माता कहते थे, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर सेवेंटी सेवन है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो आप सभी लोग जानते हैं पाँच जून को मनाया जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर सेवेंटी एट है, लेमूर की सभी प्रजातियां किस क्षेत्र की स्थानिक हैं? जो लेमूर जातियां दोस्तों प्रजातियां हैं, ठीक है, यह किस क्षेत्र की स्थानिक हैं? तो यह, अ, मेडागास्कर की है, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर सेवेंटी नाइन है दोस्तों, वे सभी जो संगठन के कार्यों से प्रभावित होते हैं या प्रभावित कर सकते हैं कहलाते हैं, तो वह दोस्तों हितधारकों कहलाते हैं, ठीक है, हितधारकों बोलते हैं, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका।
अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर 80 है दोस्तों, एक पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा प्रवाह हमेशा डैश होता है। तो एक पारिस्थितिकी तंत्र में दोस्तों जो ऊर्जा का प्रवाह होता है वह हमेशा एक ही दिशा में होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न क्या है, प्रश्न नंबर 81 है दोस्तों, वह कौन सी प्रक्रिया है जिसके द्वारा बैक्टीरिया हवा में मौजूद नाइट्रोजन गैस को अमोनिया में बदल देता है? तो दोस्तों वह नाइट्रोजन स्थिरीकरण होता है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर 82 क्या है, प्रश्न नंबर बयासी है दोस्तों, खतरे वाली प्रजातियों को श्रेणी में कौन शामिल है? यानी दोस्तों जो खतरे वाली प्रजातियां हैं, ठीक है, उसके श्रेणी में कौन शामिल है? तो दोस्तों जो लुप्त प्राय हैं, कमज़ोर और दुर्लभ प्रजातियां हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 83 है दोस्तों, प्रकृति केवल मनुष्यों के लिए नहीं बल्कि सभी प्रजातियों के लिए मौजूद है, यह कथन संबंधित है पर्यावरणीय नैतिकता और जीवन नैतिकता, ठीक है, ए और सी दोनों आपके सही हैं। चलिए अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर 84 है, कौन सा संसाधन दक्षिण अफ्रीका का सबसे महत्वपूर्ण निर्यात है? तो दोस्तों दक्षिण अफ्रीका का सबसे महत्वपूर्ण निर्यात जो है वो सोना है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 85 है दोस्तों, भू भूजैव रसायन चक्र सुनिश्चित करता है कि, तो दोस्तों यह सुनिश्चित करता है कि जीवन जो जीवित जीव होते हैं किसी एक पोषक तत्व तक सीमित नहीं होंगे, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 86 है दोस्तों, निम्नलिखित, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सतत विकास मानकों में शामिल नहीं है? तो दोस्तों जो लैंगिक असमानता और विविधता है ये बिल्कुल नहीं है, इंटरजेक्शन और इंटरनेशनल इक्विटी ये भी नहीं है, सालाना बढ़ रहा है ये भी नहीं है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। प्रश्न नंबर 87 है, भारत में ताजमहल किससे प्रभावित है? तो आप सभी लोग जानते हैं अम्ल वर्षा के कारण, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 88 है दोस्तों, खाद्य श्रृंखला के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो खाद्य श्रृंखला के संबंध में दोस्तों ये जो ऊर्जा प्रवाह को समझने के लिए पोषक संबंधी संबंधों द्वारा गठित सभी श्रृंखलाओं का उपयोग किया जाता है, यह कथन सही है बिल्कुल, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर 89 है दोस्तों, औद्योगिक प्रदूषण का मुख्य कारण क्या है? औद्योगिक प्रदूषण का मुख्य कारण होता है प्रदूषण को नियंत्रण करने के लिए सख्त नीतियों का अभाव, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर 90 है, एक जलीय परितंत्र के ऊपरी भाग में क्या होता है? एक जलीय परितंत्र में परितंत्र में दोस्तों ऊपरी भाग में जो होता है वो नेक्टन होता है और प्लवक होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा आपका, ए और बी दोनों।
प्रश्न नंबर 91 है दोस्तों, शब्द पर्यावरण प्रदूषक को अधिनियम में परिभाषित किया गया है जिसमें शामिल है तो सांद्रता में उपस्थित ठोस, ठीक है, द्रव या गैसीय पदार्थ जो पर्यावरण के लिए हानिकारक है, खतरनाक पदार्थ जो प्रदूषण के लिए जिम्मेदार हैं, ठीक है, वायु, जल और ध्वनि प्रदूषण को ध्यान में रखता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी आपके करेक्ट हो जाएंगे दोस्तों, ऊपर के सभी। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे क्या है। प्रश्न नंबर 92 है, कारपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व शब्द निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो दोस्तों नैतिक आचरण और मानवाधिकार और कर्मचारी संबंध, ठीक है, ऊपर के सभी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा आपका। प्रश्न नंबर 93 है आपका, एक सांप जो उस मेढक को खा जाता है जिसने एक पौधे पर पहले वाले कीट को खाया है, तो यहाँ पर सांप क्या होगा? तो सांप तीसरे स्तर का उपभोक्ता होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। चल प्रश्न नंबर 94 आपका क्या पूछा है, भगवत गीता किसका भाग है? तो भगवत गीता दोस्तों महाभारत का भाग है, आप सभी लोग जानते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, 95 नंबर प्रश्न है आपका, एक पारिस्थितिकी स्थिति जिसमें एक प्रजाति को एक ऐसे स्थान पर पेश किया जाता है जहां वे अद्वितीय हैं, तो जहां वे अद्वितीय हैं स्थानिक प्रजातियां, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 96 है दोस्तों, कर्मचारियों के लिए अनैतिक व्यवहार को कम करने या अनुशंसित तरीका है, तो दोस्तों यह कौन सा तरीका है? तो इसमें ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, ठीक है। चलिए ऑप्शन नंबर डी आप करेक्ट है, नैतिक विचलन के बारे में अस्थायी कर्मचारी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 97 देखते हैं आपका क्या है। प्रश्न नंबर 97 है दोस्तों, सी एस आर वाक्यांश शब्द का क्या अर्थ है? दोस्तों ये जो प्रश्न है ना सी एस आर, ये 100% आपके एग्जाम में पूछेगा, हर एग्जाम में पूछ रहा है, ठीक है। तो याद रखिएगा इसका फुल फॉर्म जो होता है दोस्तों कारपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर 98 है, त्वचा कैंसर का मुख्य कारण क्या है? त्वचा कैंसर का दोस्तों मुख्य कारण होता है यूवी विकिरण के कारण, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 99 है दोस्तों, जीवों के बीच और जीवों और उनके पर्यावरण के बीच अध्ययन से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा कहलाती है, तो पारिस्थितिकी कहलाती है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर 100 है दोस्तों, पर्यावरण यहाँ ठीक से दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है, इंग्लिश में देख ले, व्हाट इज environmental ऑडिट, ठीक है, यानी दोस्तों पर्यावरण लेखा परीक्षा क्या है, ठीक है। तो पर्यावरण लेखा परीक्षा दोस्तों दोषी उद्योगों और दोषी अधिकारियों के खिलाफ जांच और आवश्यक कार्रवाई करने का विचार होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है दोस्तों आपका। उम्मीद है साथियों आपको क्लास अच्छा लगा होगा, ठीक है। इस क्लास को शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।